हाय हेलो एवरीवन, आज हम हमारे एपी एंड जीपी के नेक्स्ट पार्ट के क्वेश्चंस करने जा रहे हैं। फर्स्ट पार्ट में हमने क्वेश्चन नंबर वन से क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व तक के कंप्लीट कर लिए थे एमसीक्यूज। आज हम उससे आगे के क्वेश्चंस देखने जा रहे हैं। चलो स्टार्ट करते हैं ना। क्वेश्चन नंबर थर्टीन क्या कह रहा है? Question number thirteen, A M and G M of two positive integers A and B, bracket में A less than B, are respectively five and four, find A and B. कहना क्या चाह रहा है? ए एम, ए एम का मतलब होता है अर्थमेटिक मीन, ठीक है, एंड जी एम, जी एम का मतलब होता है जियोमेट्रिक मीन, ठीक है। दो पॉजिटिव इंटीजर है ए एंड बी। यहाँ पर क्वेश्चन में ठीक कर लेना, ये मिसप्रिंट है, ए एंड बी ई की जगह आएगा केवल बी, ठीक है। और उसने एक कंडीशन दे रखी है कि ए जो होगा वो बी से क्या होगा, हमेशा छोटा होगा, less than, A less than B, ठीक है। तो ए एम इसने दे रखा है अपन को फाइव एंड जी एम दे रखा है इसने अपन को फोर। ए एम कितना दिया हुआ है इसने अपन को फाइव और जी एम इसने दिया हुआ है अपन को फोर। तो अपन को क्या निकालना है, ए की वैल्यू एंड बी की वैल्यू निकालनी है। सिंपल है, कैसे देखो, जब भी हमें दो नंबर्स का ए एम दे रखा हो, दो पॉजिटिव इंटीजर है ए एंड बी, इनके बीच का हमें दिया हुआ है ए एम, तो ए एम का फॉर्मूला होता है अर्थमेटिक मीन का A plus B upon two, ठीक है। ए एम का फॉर्मूला होता है A plus B upon two. अब यहां पर हमें क्या दिया हुआ है, ए एम कितना दिया हुआ है फाइव, तो ये हो जाएगा A plus B upon two. तो ए प्लस बी की वैल्यू क्या आ गई यहां पर टेन, इनको मल्टीप्लाई करूंगा टेन हो जाएगी, ठीक है। अब देखिए इधर इसी प्रकार यदि मैं बात करूं जीएम की, मैं बात करता हूं किसकी, जीएम की। एएम से हमें एक इक्वेशन मिल गई A plus B upon A plus B equals to ten, ये हमको एएम से निकल के आई इक्वेशन, ठीक है। इसको मैं इक्वेशन नंबर वन डाल देता हूं। अब मैं बात करता हूं जीएम की। दो नंबर्स हैं ए एंड बी और इनके बीच का जीएम हमें दिया हुआ है। तो जीएम कैसे निकल के आता है, जीएम का फॉर्मूला होता है square root of A B, यही फॉर्मूला होता है जीएम का। तो कितना दे रखा है इसने जीएम अपन को four, square root of A B. तो ए बी क्या निकल कर आ गए हैं यहाँ से, दोनों तरफ मैं अगर स्क्वायर कर दूं तो देखो ए बी की वैल्यू कितनी हो जाएगी, फोर का स्क्वायर कितना होता है सिक्सटीन। यहां से हमें सेकेंड इक्वेशन मिल गई, मिल गई। अब ए और बी की वैल्यू कैसे फाइंड आउट करेंगे? या तो एक तरीका है कि यहां से मैं ए की वैल्यू निकाल के, एक तरीका यह है कि मैं यहां से ए की वैल्यू निकाल लेता हूं, कितनी है सिक्सटीन अपॉन बी, और उस वैल्यू को मैं इसमें पुट कर दूं। एक तो तरीका ये है, लेकिन इससे क्या होगा, हमारी कैलकुलेशन थोड़ी हार्ड हो जाएगी क्योंकि क्वाड्रेटिक इक्वेशन बनेगी, फिर हमें उसके रूट्स कैलकुलेट करने पड़ेंगे। इसके अलावा दूसरा तरीका क्या है, मैं ऑप्शन से इनका आंसर देखूं। देखो मुझे ए और बी दो नंबर इस तरह से चाहिए जिनका एडिशन तो हो टेन और उनका मल्टीप्लीकेशन हो सिक्सटीन। तो देखो टू एंड एट टेन आ रहा है, मल्टीप्लीकेशन सिक्सटीन आ रहा है, ठीक है, एक ऑप्शन ये रहा। सिक्स एंड फोर एडिशन करूंगा तो कितना आ रहा है टेन, और मल्टीप्लाई करने पर कितना आ रहा है ट्वेंटी फोर, ये नहीं होगा अपना ऑप्शन। यदि थर्ड ऑप्शन देखूं मैं एट एंड टू, देखो ऐड करने पर <coughs> कितना आ रहा है टेन आ रहा है, और मल्टीप्लाई करने पर हमें कितना दे रहा है ये सिक्सटीन दे रहा है, थर्ड ऑप्शन भी है। फोर्थ देखो, फोर्थ में मल्टीप्लाई करने पर आ रहा है ट्वेंटी फोर, मतलब फोर्थ भी नहीं होगा। अब हमारे पास दो ऑप्शन है यहाँ पर, first and second, first and third, sorry कितने ऑप्शन है हमारे पास दो, फर्स्ट एंड थर्ड ऑप्शन। अब दोनों में से कोई एक ही सही होगा, ऐसा तो नहीं कि दोनों के दोनों सही होंगे। अब कैसे पता करेंगे कि दोनों में से कौन सा सही है? तो यहाँ पे इसने कंडीशन दी हुई है ए लेस देन बी। क्या कंडीशन दी हुई है इसने हमें? ए लेस देन बी की कंडीशन दी हुई है, ठीक है। तो इसका मतलब क्या है, ए जो है बी से छोटा है। तो कौन सा ऑप्शन है जिसमें ए बी से छोटा है? देखो ये फर्स्ट ऑप्शन, फर्स्ट ऑप्शन में ए कितना है टू और बी कितना है एट, तो फर्स्ट ऑप्शन है जिसमें ए बी से छोटा है, ठीक है। तो ये अपना आंसर राइट हो जाएगा, फर्स्ट वाला ऑप्शन हम यहाँ पर कंसीडर करेंगे, थर्ड को नहीं करेंगे। क्यों नहीं करेंगे थर्ड को? क्योंकि यहाँ पर ए जो एट है वो बी से ग्रेटर देन है, जबकि इसने कंडीशन दे रखी है ए लेस देन बी, ठीक है। ये अपना थर्टीन क्वेश्चन क्वेश्चन होता है। अब अपन आगे मूव करते हैं फोर्टीन क्वेश्चन पे। देखिए फोर्टीन क्वेश्चन क्या कह रहा है, find G M of two and six. दो नंबर दे रखे हैं टू एंड सिक्स, इनका हमें ज्योमेट्रिक मीन फाइंड आउट करना है। कैसे करेंगे? ज्योमेट्रिक मीन का फॉर्मूला क्या होता है, square root of A B, बताया मैंने। तो दो नंबर है A and B, two multiply six कितना हो गया ट्वेल्व, तो कितना निकल के आएगा? यदि मैं इनका स्क्वायर रूट करूंगा तो कितना निकल के आएगा? देखो मैं इसको इस तरह से लिख सकता हूं, फोर मल्टीप्लाई थ्री, फोर का निकल के आ गया बाहर टू और स्क्वायर रूट में रह गया थ्री। और जब भी हम इस तरह से स्क्वायर रूट निकालते हैं तो आगे प्लस माइनस का साइन लगता है, ठीक है। तो फोर्टीन का क्या आंसर हो गया, fourth option, plus minus two under root three. क्या आंसर हो गया फोर्टीन का, plus minus two under root three. Now अब अपन बात करते हैं अगला फिफ्टींथ क्वेश्चन पे। देखिए अपना फिफ्टींथ क्वेश्चन क्या कह रहा है, if two comma x comma fifty are in GP, मतलब एक सीरीज है टू एक्स और फिफ्टी, ये जीपी में है, तो हमें एक्स की वैल्यू फाइंड आउट करनी है। क्या फाइंड आउट करनी है हमें? एक्स की वैल्यू फाइंड आउट करनी है। तो हम देखते हैं एक्स की वैल्यू अब कैसे फाइंड आउट करेंगे। सिंपल है, जीपी में हो जब भी कोई होती है सीरीज तो उसमें क्या कंडीशन फुलफिल होती है। देखो ये हमको सीरीज दे रखी है टू एक्स और फिफ्टीन, हमें एक्स की वैल्यू फाइंड आउट करनी है। तो सिंपल जीपी के लिए क्या कंडीशन होती है कि second term upon first term किसके इक्वल होती है, third term upon second term के। क्यों? क्योंकि ये क्या निकल के आता है इसका कॉमन रेशो, और ये भी कॉमन रेशो, और जीपी में हमेशा दो टर्म्स के बीच का कॉमन रेशो हमेशा क्या होता है, इक्वल होता है। तो वही लिखा है मैंने यहाँ पर, ये x अपॉन टू इन दोनों के बीच का कॉमन रेशो है, ये फिफ्टी अपॉन एक्स इन दोनों के बीच का कॉमन रेशो है। अब क्रॉस मल्टीप्लाई कर दो इनको, क्या करेंगे हम, क्रॉस मल्टीप्लाई इसको इससे और इसको इससे। एक्स स्क्वायर कितना आ गया हंड्रेड, तो एक्स की वैल्यू कितनी आ गई प्लस माइनस टेन। कितनी आ गई एक्स की वैल्यू प्लस माइनस टेन। फिफ्टीन का क्या आंसर होगा, first option plus minus ten. ठीक है, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं। सिक्सटीन क्वेश्चन, सिक्सटीन क्वेश्चन क्या कह रहा है, पढ़िए सिक्सटीन क्वेश्चन को एक बार। क्या कह रहा है sixteen question, find GM of the numbers three comma dash dash comma twenty four. दो नंबर्स दे रखे हैं और हमें इनके बीच में जो ये दो टर्म्स दे रखी है ये फाइंड आउट करनी है। जीएम का मतलब इन दोनों नंबर्स के बीच का जीएम। तो उसने दिया हुआ है अपन को थ्री डैश डैश और ट्वेंटी फोर, ये इसने दिया हुआ है। जीएम फाइंड आउट करना है, इसका मतलब ये जो सीरीज दे रखी है वो जीपी में है, जीपी में है तो ये ए हो गया फर्स्ट टर्म, ठीक है, और ये लास्ट टर्म, जैसे कि फर्स्ट यदि ये है तो सेकंड, थर्ड और फोर्थ, फोर्थ टर्म ये है तो इसको कैसे लिखूंगा मैं, A R cube equals to twenty four, fourth term को ऐसे ही लिखूंगा। अब इसमें मैं ए की वैल्यू पुट कर देता हूं, ए की वैल्यू पुट करने पर मुझे क्या मिलेगा, यहां पर थ्री आर की वैल्यू क्यूब बराबर ट्वेंटी फोर, थ्री से ये कैंसिल आउट हो गया, आर बराबर आ जाएगा टू, कितना आ जाएगा आर की वैल्यू निकल के टू आ जाएगी। ए की वैल्यू मिल गई, आर की वैल्यू मिल गई। अब मुझे ये वाली टर्म और ये वाली टर्म दोनों फाइंड आउट करनी है, कैसे करूंगा, जीपी में ये टर्म क्या होती है, यदि ये ए है तो ये ए आर होगी और ये कितनी होगी, ए आर स्क्वायर होगी। ए की वैल्यू मैंने अभी निकाली थी तीन और आर की वैल्यू मैंने निकाली थी अभी टू, पुट करो इसमें थ्री इंटू सिक्स, इसमें पुट करो टू का स्क्वायर फोर, फोर थ्री जा ट्वेल्व, तो दो टर्म हमें क्या मिल गई सिक्स एंड ट्वेल्व। तो हमारा क्या आंसर हो गया, सिक्सटीन का आंसर क्या हो गया, सेकंड ऑप्शन। क्या हो गया सिक्सटीन का आंसर, सेकंड ऑप्शन हो गया हमारा। ठीक है, अब आगे सेवनटीन क्वेश्चन पे मूव करते हैं। सेवनटीन क्वेश्चन क्या कह रहा है, फाइंड द, क्या कह रहा है seventeen question, find the sum of the series. क्या कह रहा है, find the sum of the series. अब देखो सीरीज दे रखी है टू प्लस वन प्लस, आगे इसमें कुछ भी नहीं दे रखा, first question dash, second four and half, third है थ्री एंड हाफ, फोर्थ है फोर। तो ये क्वेश्चन आपका मिसप्रिंट हो रखा है, ठीक है, इसको छोड़ देते हैं क्योंकि इसमें क्वेश्चन गलत दे रखा है, मिसप्रिंट हो रखा है, क्योंकि आगे की सीरीज ने नहीं दी हुई है, आगे भी सीरीज आएगी इसमें, तो ये अपना मिसप्रिंट है क्वेश्चन। कैसा है, मिसप्रिंट क्वेश्चन है, ठीक है, गलत है, इसको छोड़ देते हैं। आगे नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं। एटीन क्वेश्चन, एटीन क्वेश्चन क्या कह रहा है अपना, फाइंड द सम ऑफ, एक सीरीज दे रखी है zero point nine plus zero point eight one plus zero point seven two nine. इस सीरीज का हमें सम फाइंड आउट करना है। सबसे पहले हमें ये देखना है कि सीरीज एपी में है कि जीपी में है, तभी हम इसका सम फाइंड आउट करेंगे। ठीक है, बिल्कुल देखते हैं पहले कि ये सीरीज हमें किस में दे रखी है। Zero point nine, zero point eight one, zero point seven two nine, ये हमें सीरीज दे रखी है। देखता हूं मैं एपी में है कि जीपी में है। यदि मैं एपी के लिए मैं क्या करता हूं, सेकंड माइनस फर्स्ट करूंगा, 0.81 में से 0.9 माइनस करूंगा तो कितना मिलेगा मुझे, 0.09 मिलेगा। 0.09 मिलेगा नहीं मिलेगा, ठीक है। अब ये हो गई इन दोनों टर्म्स की बात। अब मैं बात करता हूं इन दोनों टर्म्स की, 0.729 माइनस 0.81 कितना आएगा, 9 2 1, देखो माइनस करने पे कितना आ जाएगा, ठीक है, 0.810 में से 0.729 माइनस करूंगा, 10 में से 9 गया 1, ये रह गया 0, 10 में से 2 गया 8, ये रह गया 0, 0.081, कितना आ रहा है 0.081, यही आ रहा है। तो देखो ये 0.09 दे रहा है, ये 0.081 दे रहा है, तो अब ये दोनों इक्वल है क्या, नहीं है ना, तो इसका मतलब ये वाली जो सीरीज है ये अपनी एपी में नहीं है, ये वाली जो सीरीज है अपनी वो एपी में नहीं है। अच्छा, अब बात करते हैं अपन कि जीपी में है क्या, चलो चेक करते हैं एक बार। जीपी के लिए क्या करेंगे अपन, second term upon first term, कितना आ जाएगा? देखो पॉइंट है, ऊपर लगाऊंगा जीरो, ये पॉइंट हटेगा तो नीचे लगाऊंगा टू जीरो, जीरो से जीरो कैंसिल आउट, नाइन वन जा नाइन नाइन, नाइन अपॉन टेन, मतलब कितना आ रहा है पॉइंट नाइन। यदि मैं इन दोनों टर्म्स की बात करूं तो zero point seven two nine upon zero point eight one, ये पॉइंट हटाऊंगा तो नीचे आ जाएगा थाउजेंड, ये पॉइंट हटाऊंगा ऊपर चला जाएगा हंड्रेड, टू जीरो से टू जीरो कैंसिल आउट, ये कट गया एट से नाइन टाइम्स, तो ये आ गया नाइन अपॉन टेन, ये भी कितना दे रहा है जीरो पॉइंट नाइन। मतलब फर्स्ट एंड सेकेंड टर्म के बीच का डिफरेंस कॉमन रेशो और सेकंड और थर्ड टर्म के बीच का कॉमन रेशो दोनों इक्वल आ गया जीरो पॉइंट नाइन जीरो पॉइंट नाइन। तो इसका मतलब ये वाली जो सीरीज है वो हमारी किस में है, जीपी में है। किस में है वो? जीपी में है। ठीक है, अब इसका सम हमें फाइंड आउट करना है, इस वाली सीरीज का सम फाइंड आउट करना है। तो सबसे पहली बात, ये जो सीरीज दे रखी है वो इन्फिनेटिव है, क्योंकि आगे उसने डॉट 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 लगा रखा है और हमें ये नहीं कहा कि कितने टर्म्स का सम निकालना है। तो मतलब ये सीरीज किसमें है, इन्फिनेटिव है। तो इन्फिनेटिव सीरीज का सम निकालने का फॉर्मूला होता है a upon one minus R या फिर a upon R minus one. इन दोनों में से एक फॉर्मूला अपन यूज करते हैं। अब कौन सा कब यूज करते हैं? ऊपर वाला फॉर्मूला तब यूज करते हैं जब आर की वैल्यू जो है एक से छोटी हो, और नीचे वाला तब यूज करते हैं जब आर की वैल्यू एक से बड़ी हो। तो यहाँ पे मुझे बताओ आर की वैल्यू क्या आ रही है, जीरो पॉइंट नाइन, एक से छोटी है कि बड़ी? छोटी है, इसलिए अपन कौन सा फॉर्मूला यूज करेंगे, ऊपर वाला। कौन सा फॉर्मूला यूज करेंगे अपन, ये ऊपर वाला। तो आर की वैल्यू कितनी दे रखी है इसने अपन को, निकल के आई थी अभी अपनी आर की वैल्यू आई थी जीरो पॉइंट नाइन, इस फॉर्मूले में पुट कर देते हैं। ए कितना हो गया अपना, ये zero point nine, one minus R की वैल्यू है जीरो पॉइंट नाइन, कितना आएगा जीरो पॉइंट नाइन, वन में से जीरो पॉइंट नाइन जाएगा तो जीरो पॉइंट वन, कैंसिल आउट, तो ये सम कितना आ जाएगा नाइन, कितना आ जाएगा अपना सम नाइन। तो एटीन का कितना आंसर होगा, सेकेंड ऑप्शन। एटीन का आंसर क्या होगा, सेकेंड ऑप्शन। अब अपन नाइनटीन्थ क्वेश्चन की तरफ मूव करते हैं। नाइनटीन्थ क्वेश्चन क्या कह रहा है, विच टर्म ऑफ सीरीज, एक सीरीज दी हुई है two comma four comma eight comma sixteen और आगे dot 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 is two zero four eight. क्या कहना चाह रहा है ये क्वेश्चन कि एक सीरीज है two comma four comma eight comma sixteen, ऐसे ये आगे चलती जा रही है। तो इस सीरीज में ऐसी कौन सी टर्म है जो टू जीरो फोर एट होगी, ऐसी कौन सी टर्म है, कौन सी नंबर की टर्म टू जीरो फोर एट होगी, ये हमें फाइंड आउट करना है। सबसे पहले ये बताओ सीरीज एपी में है कि जीपी में है।
क्लियरली दिख रहा है जीपी में है, क्यों? क्योंकि टू टू जा फोर, फोर टू जा एट, एट टू जा सिक्सटीन। तो ये टर्म हमें किसमें दे रखी है? जीपी में। ठीक है, जीपी में है तो ए कितना हो गया? टू, आर कितना हो गया? फोर अपॉन टू करूंगा तो टू। ठीक है, मैंने मान लिया कि ये वाला जो टर्म है एंथ टर्म है। एंथ टर्म का फॉर्मूला क्या होता है जीपी में? ए आर की पावर एन माइनस वन। तो ये है टू जीरो फोर एट, ए की वैल्यू है टू, आर की वैल्यू है टू, एन माइनस वन। ये टू से कैंसिल आउट करूंगा वन जीरो टू फोर आ जाएगा। तो one zero two four equals to आ गया टू की पावर एन माइनस वन। अब वन जीरो टू फोर को मैं टू की पावर में लिख देता हूँ। कितना होता है वन जीरो टू फोर? भाई टू वन जा टू, टू टू जा फोर, टू थ्री जा सिक्स, टू वन जा टू, टू टू जा फोर, फोर टू जा एट, एट टू जा सिक्सटीन, सिक्सटीन टू जा thirty two, thirty two multiply two करूंगा सिक्सटी फोर, सिक्सटी फोर टू जा वन ट्वेंटी एट, वन ट्वेंटी एट का डबल करूंगा टू फिफ्टी सिक्स, और टू फिफ्टी सिक्स का डबल करूंगा फाइव हंड्रेड एंड ट्वेल्व, फाइव hundred and twelve का डबल करूंगा तो वन जीरो टू फोर। तो ये कितने टाइम्स हो जाएगा? टेन टाइम्स, और टू की पावर एन माइनस वन। तो यहाँ पे बेस सेम है तो पावर भी सेम होगी, ten equal to N minus one, तो एन की वैल्यू आ गई इलेवन। कितनी वैल्यू निकल के आ गई एन की? इलेवन। तो यहाँ पे अपना क्या आंसर हो गया? इलेवेंथ टर्म इस सीरीज की टू जीरो फोर एट होगी। ठीक है, नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ मूव करते हैं। Question number twenty, question number twenty क्या कह रहा है? क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी देखिए, of a GP series the first two terms are three and one. एक जीपी सीरीज है जिसकी फर्स्ट टू टर्म दे रखी है इसने थ्री एंड वन, मतलब एक GP series A A R A R square होती है, इसकी फर्स्ट टू टर्म दे रखी है थ्री एंड वन। कौन सी टर्म हमें फाइंड आउट करनी है? सेवंथ टर्म। तो सेवंथ टर्म को मैं क्या लिख सकता हूं? ए आर की पावर सिक्स, ये लिख सकता हूं। तो यहां पे देखो ए की वैल्यू आ गई थ्री और ए आर दे रखा है उसने हमें वन, तो यहां से आर की वैल्यू निकाल सकता हूं। आर की वैल्यू क्या आ जाएगी? वन अपॉन ए की वैल्यू थ्री जाके नीचे होगी, ए जो है वो वन के नीचे चला जाएगा और ए कितना है? थ्री, तो आर की वैल्यू कितनी आ गई? वन अपॉन थ्री और ए की वैल्यू आ गई थ्री। अब इन दोनों वैल्यूज को मैं इसमें पुट कर दूंगा तो मेरी सेवंथ टर्म निकल के आ जाएगी। देखो ए की वैल्यू मैं थ्री पुट करता हूं, आर की वैल्यू वन अपॉन थ्री की पावर सिक्स, कितना हो गया? वन की पावर सिक्स करूंगा तो वन ही आएगा, थ्री ऊपर है और थ्री की पावर सिक्स नीचे है, कैंसिल आउट हो गए, एक कम हो जाएगी, वन अपॉन थ्री की पावर फाइव। तो ये अपना ट्वेंटी क्वेश्चन में ऑप्शन नंबर वन अपना आंसर है। ठीक है, अब आगे ट्वेंटी फर्स्ट क्वेश्चन नंबर अपन बात करते हैं ट्वेंटी फर्स्ट के बारे में। ठीक है, ट्वेंटी फर्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है? The product of three terms in GP, the product of three terms in GP is one two five upon eight. कितनी है? One two five upon eight. तो हमें क्या फाइंड आउट करनी है? जीएम को फाइंड आउट करना है हमें। क्या फाइंड आउट करना है हमें? जीएम, ज्योमेट्रिक मीन हमें फाइंड आउट करना है। ठीक है, कैसे करेंगे? देखो इस क्वेश्चन में एक चीज मैं बताता हूं, यहां पर टर्म्स दी हुई है प्रोडक्ट ऑफ थ्री टर्म्स। जब भी नॉर्मली हम जीपी मानते हैं, कंसीडर करते हैं, तो अपन क्या कंसीडर करते हैं? A, A R, A R square, यही कंसीडर करते हैं। लेकिन एक पॉइंट यहां पर याद रखना, जब भी हमें एक टर्म्स दे दे प्रोडक्ट ऑफ टर्म्स, कितनी भी टर्म्स हो, थ्री फोर फाइव जितनी भी दे रखी है, जब भी हमें टर्म्स का प्रोडक्ट दे रखा है तो जीपी हम किस तरह से कंसीडर करेंगे? A, A R, A upon R, A R square, A upon R square. क्योंकि देख लो ये भी जीपी में ही है। यदि मैं इसकी बात करूं तो ये देखो इन दोनों का डिफरेंस कितना आएगा, इन दोनों का कॉमन रेशियो कितना आएगा आर, इन दोनों का कॉमन रेशियो आर, इन दोनों का कॉमन रेशियो सबका आर आ रहा है। तो मतलब इस तरह से हम जीपी कंसीडर करेंगे जब भी प्रोडक्ट की बात हो, टर्म्स के प्रोडक्ट की। क्यों? क्योंकि इससे हमारी कैलकुलेशंस इजी हो जाती है। ठीक है, तो इसने हमको दे रखा है थ्री टर्म्स के बारे में, तो थ्री टर्म्स तक केवल हम ये लेंगे, थ्री टर्म्स जीपी में, ए अपॉन आर, ए और ए आर, इनका प्रोडक्ट दे रखा है उसने 125 अपॉन एट, और उसने फिर हमसे जीएम पूछा है। ठीक है, तो प्रोडक्ट देखो, इन तीनों टर्म्स का प्रोडक्ट दे रखा है 125 अपॉन एट, आर से R cancel out, A cube equals to आ गया 125 अपॉन एट, ए की वैल्यू कितनी आ गई फाइव अपॉन टू आ गई ए की वैल्यू फाइव अपॉन टू। अब इसने हमसे क्या पूछा? जीएम। जीएम होता क्या है? जीएम मिडिल टर्म्स तो होती है, यदि ये ए है, ए आर, ये अपनी जीपी है, तो जीएम क्या होगा? मिडिल टर्म, और मिडिल टर्म क्या है यहाँ पर? ए, और ए कितना निकल के आया है? फाइव अपॉन टू। तो अपना आंसर क्या हो गया? Five upon two. Twenty first का आंसर क्या हो गया? ऑप्शन नंबर थ्री, फाइव अपॉन टू। ठीक है, अब अपन अगले क्वेश्चन की तरफ मूव करते हैं। समझ में आ गया होगा क्वेश्चन ये वाला, कुछ नहीं है, बस इतना याद रखना है, जब भी, भी हमें जीपी हो या एपी हो, उनमें यदि प्रोडक्ट ऑफ टर्म्स हमें दे रखा है तो जीपी में तो क्या मानेंगे अपन, मैंने अभी बताया ना, जीपी में तो क्या हम कैसे मानेंगे सीरीज को, A, A R, A upon R. और एपी यदि बोल दे कि एपी में यदि दे रखा हो तो हम कैसे मानेंगे उसको, A plus D A minus D, A plus two D और ए माइनस टू डी। क्यों? क्योंकि इन दोनों टर्म्स के बीच का डिफरेंस देखो टू डी आ रहा है, तो सॉरी डी आ रहा है, इन दोनों के बीच का डिफरेंस डी आ रहा है, इन दोनों के बीच का डिफरेंस डी आ रहा है। ठीक है, तो इस तरह से कंसीडर करेंगे। Now of a series, एक सीरीज दी हुई है हमें, nth term is two n plus five, find the nature of series. उसने दे रखा है हमें कि एक सीरीज है उसकी nth term दे रखी है हमें टू एन प्लस फाइव, और हमें क्या फाइंड आउट करनी है, सीरीज फाइंड आउट करनी है कि ये सीरीज जो है वो किसमें है। करो फाइंड आउट, एन की वैल्यू पुट करता हूँ मैं वन, तो पहली टर्म हमें क्या मिल जाएगी सेवन, एन की वैल्यू पुट करता हूँ टू, तो सेकेंड टर्म क्या मिल जाएगी नाइन, एन की वैल्यू मैं पुट करता हूँ थ्री, तो थर्ड टर्म क्या मिल जाएगी इलेवन। तो देखो प्लस टू हो रहा है, प्लस टू हो रहा है, तो एक कांस्टेंट नंबर से इंक्रीमेंट हो रहा है नहीं हो रहा, और जब कांस्टेंट नंबर से इंक्रीमेंट हो रहा है तो ये कौन सी सीरीज हो गई एपी। कौन सी सीरीज हो गई ये अपनी एपी। और ट्वेंटी टू का क्या आंसर हो जाएगा सेकंड। क्या आंसर होगा ट्वेंटी टू का सेकंड। नाउ ट्वेंटी थर्ड का क्या आंसर होगा, देखिए, if the nth term of a series be two nine plus five, find whether the series is in AP या जीपी। वही ऊपर वाला क्वेश्चन है, कुछ नहीं है। तो सीरीज किसमें थी अपन ने फाइंड आउट किया था अभी अभी अपन ने, एपी में थी वो सीरीज। टू एन प्लस फाइव है, यहाँ भी टू एन प्लस फाइव है। Now next question twenty fourth question क्या कह रहा है, the product of three terms in GP. वही क्या दे दिया इसने, तीन टर्म्स का प्रोडक्ट दे दिया और वो है थाउजेंड। तो हमें मिडिल टर्म निकालनी है। अभी किया था अपन ने, जीपी को क्या मानेंगे अपन, A A R A upon R. Product दे रखा है, मल्टीप्लाई करो, कितना दे रखा है थाउजेंड, आर से आर कैंसिल आउट, तो क्या हो गया ए क्यूब बराबर थाउजेंड। तो ए की वैल्यू कितनी आ गई टेन, और हंड्रेड थाउजेंड का क्यूब रूट टेन ही तो होता है, तो ए की वैल्यू आ गई टेन। तो देखो ए की वैल्यू अपन को मिल गई कितनी टेन, टेन मिल गई ए की वैल्यू। तो अब अपनी सीरीज क्या मानी थी अपन ने, प्रोडक्ट के टाइम पे क्या सीरीज मानी थी अपन ने, A upon R A A R. A की वैल्यू टेन मिल गई, तो ये अपनी मिडिल टर्म ए ही तो है सीरीज की, तो मिडिल टर्म ही तो पूछी है उसने, क्या आंसर आ जाएगा इसमें, फोर्थ ऑप्शन होगा टेन, आंसर हो जाएगा।
ठीक है, एक ऑप्शन इसमें दे नहीं रखा, ट्वेल्व, फोर्टीन, सिक्सटीन और फोर्थ ऑप्शन है ट्वेल्व, वो अपना आंसर होगा। अच्छा, एक चीज़ करेक्शन कर लेना भी मैंने ऊपर बताई थी, वो थोड़ा सा वहाँ पे गलत हो गया था। क्या बताया था मैंने कि यदि प्रोडक्ट की बात हो तो जीपी तो मानते हैं अपन A, A R, A upon R, ये तो मानते हैं जीपी जब प्रोडक्ट के लिए बोले वो। और एपी क्या मानते हैं अपन, एपी मानते हैं अपन A plus D, A plus three D, A minus D, A minus three D, इस तरह से मानते हैं। तब इनके बीच का डिफरेंस हो गया टू डी, इनके बीच का डिफरेंस हो गया टू डी, ये डिफरेंस हो गया टू डी। इस तरह से हम एपी में मानेंगे जब भी हमें क्या दिया हुआ होगा, प्रोडक्ट दे रखा होगा टर्म्स का। ऊपर मैंने ए प्लस टू डी कर दिया था, यहाँ पे ए माइनस टू डी कर दिया था, तो मिस्टेक से हो गई थी ऊपर, तो उसको करेक्ट कर लेंगे, A plus three D, A minus three D. इस तरह से सीरीज चलेगी two two D two D के डिफरेंस में। ठीक है, अब आगे के क्वेश्चंस अपन नेक्स्ट पार्ट में करेंगे। I hope आज के क्वेश्चंस 24 तक समझ में आ गए होंगे। Thank you.